हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल पे cricket aura by Ashish Rathi. और आज हमारे साथ एक बार फिर से मौजूद है अंजलि महामुने जी, जो कि एक डाइटिशियन और स्पोर्ट न्यूट्रिशनिस्ट है। और आज एक यूनिक और रेयर और सेंसिटिव टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है रेड्स। क्या है REDs?
Red S या
red S, ठीक है, तो REDs।
S
तो इसका पूरी तरह से हमें जानकारी दीजिए। और जैसे कि आपने कहा कि मैंने तो बहुत स्माइल के साथ, एनर्जी के साथ शुरुआत की है, पर ये बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, तो इसके बारे में पूरी डिटेल में हमें बताइए। और इसके न्यूट्रिशनल रोल्स क्या है, कि इससे न्यूट्रिशन से कैसे जो भी ये सिंड्रोम से गुजर रहे हैं, जैसे आप अन्य डिस्कस किया वीडियो स्टार्ट करने से पहले, तो वो कैसे उसका सोल्यूशन फाइंड आउट करें, उनको तकलीफ़ कम हो। अपना मेन मकसद जो है वो उनका जो भी इससे गुजर रहे हैं उनकी तकलीफ़ थोड़े से न्यूट्रिशनल वे में तकलीफ़ कम होनी चाहिए।
या हाँ तो अ, जैसे कि आपने बोला red S red S basically mostly scientific term है।
तो या हम्म
ये स्पोर्ट्स साइंस में ज़्यादा लोगों को यूज टू है, बट ये एथलीट्स को या जनरल पॉपुलेशन को बहुत कम जानकारी है ये रेड एस के बारे में।
हम्म। हम्म।
तो red S is basically stands for relative energy deficiency syndrome, और कोई कोई इसको एस को एज अ स्पोर्ट्स करके भी जा, कहा जाता है क्योंकि ये स्पोर्ट्स स्पेसिफिक सिंड्रोम है।
ओके ओके
और इसको सिंड्रोम ये वर्ड क्यों दिया है, क्योंकि इसका आ, बहुत सारे एस्पेक्ट पे इसका इफेक्ट होता है, जैसे कि psychological aspect, physiological aspect and nutritional aspect.
Okay
तो ये एक अम्ब्रेला टर्म है, इसके लिए इसको एज अ सिंड्रोम करके कहा जाता है। पहले इसको फीमेल एथलीट ट्रायड करके भी कहा जाता था, बट अभी इसके ऊपर रिसेंट रिसर्च हुए हैं और ये जस्ट फीमेल के लिए, बेसिकली फीमेल के लिए अभी नहीं है, आ, ये अभी मेल और फीमेल एनी जेंडर को ये हो, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए इसका नाम अभी चेंज करके Relative Energy Deficiency Syndrome करके कहा गया है।
राइट। तो तो जेंडर स्पेसिफिक नहीं है। ओके। पहले ट्रायड था,
पहले फीमेल एथलीट ट्रायड कहा गया, कहा जाता था इसमें।
ओके ओके ओके।
या
तो इस ये मतलब इसके सिम्टम्स क्या है, क्यों होता है, कैसे होता है, और इसका मतलब कैसे बचा जा सकता है या या बचा नहीं भी जा सकता, मतलब कुछ इसके बारे में मुझे कुछ भी जानकारी नहीं है। तो
ओके ओके जैसे आ, ये Relative Energy Deficiency Syndrome, ये इसके टर्म से ही हम कुछ इसकी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, जैसे कि ये है एनर्जी डेफिशिएंसी, मतलब chronic energy deficiency for prolong period of time. जैसे कि कोई एथलीट होता है, उसकी फिजिकल एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, उसका कैलोरीज जो एक्सपेंडिचर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है एज़ कंपेयर टू जो वो एनर्जी इंटेक ले रहा है उसके अकॉर्डिंग टू। कभी कभी इसमें मिसमैच हो जाता है, मतलब एनर्जी एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा हो जाती है और कैलोरीज इंटेक जो है बहुत कम हो जाता है। इसके वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं एथलीट्स में। ये एनर्जी कैलोरी, ये जो डेफिशिएंसी कैलोरीज की जो एनर्जी की डेफिशिएंसी है वो शायद से उसका खुद का डिसीजन भी हो सकता है for their particular body composition उसको अगर करना हो, या किसी को बॉडी फैट परसेंटेज का बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन होता है उसके वजह से वो कम कैलोरीज खा रहा हो, बट इसका जो अफेक्ट है बॉडी पे वो बहुत ज़्यादा सीवियर होता है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। ओके।
या
तो इसके मतलब इसमें तकलीफ क्या होती है?
आ, इसके वजह से आ, ये Relative Energy Deficiency Syndrome के वजह से एथलीट की आ, जो इंजरी का रिस्क होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, हेयर लॉस हो जाता है और फीमेल्स में आ, ये इसके वजह से मेंस्ट्रुअल साइकिल और हार्मोनल इम्बैलेंसिंग का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
Okay.
Not only female reproductive health, males में भी इनका रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे बहुत ज़्यादा अफेक्ट होता है। जैसे कि जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है, फैट डिराइव्ड हार्मोन है, वो एस्ट्रोजन है फीमेल्स में, प्रोजेस्टेरोन है फीमेल्स में, फैट डिराइव्ड हार्मोन है, बट हम एनर्जी कम ले रहे हैं, एनर्जी एक्सपेंड ज़्यादा कर रहे हैं, इनका हार्मोनल इम्बैलेंसिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है।
हम्म हम्म। हम्म।
मेल्स में टेस्टोस्टेरोन का लेवल डाउन हो जाता है, उसके वजह से उसको फर्दर फ्यूचर में भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती है।
ओके। तो इनमें बहुत सारे जन ऐसे भी है जैसे अ, जो डाइट कॉन्शियस रहते हैं, बहुत ज़्यादा फैट परसेंटेज की नहीं, मेरा फैट परसेंटेज आठ पे ही रहने को ना, दस पे ही रहने को ना, बहुत कम कम खाते हैं, या तो मैं पतली दिखने को ना, लड़की ऐसा भी करते हैं कि इसलिए कम खा रहे हैं, या तो उनको कुछ प्रॉब्लम होंगी या उनको क्या सलाह देना चाहेंगे आप कि ये सही है या गलत है?
या
मैं तो अ, मतलब इतना डिटेल में नहीं बता पाऊँगा, या मैं ऐसा देखता हूँ, जो मैं देख रहा हूँ वो आपसे सवाल पूछ रहा हूँ।
या ये एक्चुअली प्रेटी गुड सवाल है। आ, बहुत सारे लोग हैं कि वो कैलोरी डेफिसिट में जाते हैं क्योंकि अभी कैलोरी डेफिसिट में जाके वो अपने बॉडी कंपोजिशन को सुधारने के लिए कर रहे हो, या ये not only for athlete, general population भी बहुत बार लोग कैलोरी डेफिसिट में जाते हैं ताकि उनका कुछ तो एक पर्टिकुलर फिटनेस गोल होता है, ये बॉडी कंपोजिशन सुधारना है कि मुझे इतना इतना फैट परसेंट चाहिए होता है। बट जब हम कैलोरी डेफिसिट में जाते हैं तो calorie deficit should be mindful. अगर आप 300 टू 400, 300, 400, 500 का अगर कैलोरी डेफिसिट कर रहे हैं, it's pretty harmless.
Hmm.
But अगर आप इससे भी कम ज़्यादा कैलोरी डेफिस कर डेफिसिट कर रहे हो, लाइक 700, 800, 1000 तक आप कैलोरी डेफिसिट कर रहे हो and for prolong period of time, that will cause you, that will definitely increase the risk of RED-S.
हम्म। हम्म। hmm. Okay.
Yeah.
तो जिनको ऑलरेडी हुआ है, समझ लीजिए ये डेफिशिएंसी से जो सिंड्रोम है इससे जा रहे हैं या तो अ, या तो जा सकते हैं, तो उन्होंने क्या प्री प्रिकॉशन या उन्होंने क्या सॉल्यूशन फाइंड आउट, मतलब उसमें क्या करना चाहिए, सॉल्यूशन कैसे निकालना चाहिए?
This is the this is actually multidisciplinary aspect. ये हम जस्ट न्यूट्रिशनल एक्सेप्ट के ऊपर बात कर रहे हैं, बट अगर कोई एथलीट है वो REDs में अभी गुजर रहा है, उसको अभी बहुत सारे दिक्कत हो रहे हैं, तो उसको अपने साइकोलॉजिस्ट और अपने जो डॉक्टर है उनका भी वो सलाह लेके एंड उनका जो डाइटिशियन है उनके तीनों मिलके उनके ऊपर काम करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
अभी मैं आपको न्यूट्रिशनल के न्यूट्रिशन के बारे में अगर बोलूँ तो न्यूट्रिशन में आपको जो एनर्जी आपकी है अभी जो ले रहे हैं, जितना कैलोरीज आप इंटेक कर रहे हो उसको आपको बढ़ाना पड़ेगा धीरे धीरे, लाइक 200 300 आपको हर हफ्ते में आपको कैलोरीज एक्सपेंडिचर बढ़ाना, इंटेक बढ़ाना होगा टू मैच your, और उसके साथ जो आपकी इंटेंसिटी ऑफ ट्रेनिंग है, इंटेंसिटी ऑफ वर्कआउट है, वो थोड़ा कम करना पड़ेगा, तब जाके वो जो मिसमैच है वो कहीं तो भी जाके मैच होगा। और दूसरा ये है कि आपके डाइट में आपको जो गुड फैट्स है वो ऐड करना पड़ेगा। गुड फैट्स सच एज घी, butter, almonds, coconut oil, walnut, ये जो गुड फैट्स वाले फूड ग्रुप है वो आपको ऐड करना पड़ेगा। साथ साथ में good quality proteins such as eggs, chicken, जो milk, milk product, paneer, organ meats, ये सारी चीज़ें आपको ऐड करना करना पड़ेगा आपके डाइट में।
ओके।
अलॉन्ग विद दैट, क्योंकि आपका बहुत कम एनर्जी इंटेक हुआ था अभी, उसकी वजह से इतने सारे कॉन्सिक्वेंसेस हुए थे, तो आपकी आपको कुछ सप्लीमेंट्स की भी ज़रूरत पड़ेगी, सच एज आप वे प्रोटीन ले सकते हो, आप विटामिन विटामिन्स के सप्लीमेंट ले सकते हो, जैसे such as vitamin C, B complex, iron, fish oil, ये सारी ये भी आप सप्लीमेंट यूज़ कर सकते हो।
हम्म। राइट। इसमें इसमें मुझे ये कंफ्यूजन है कि ये एग्जैक्टली पता चल ही नहीं सकता है ना, मतलब जैसे मुझे है तो मुझे पता ही नहीं चलेगा। मे बी कभी कभी ऐसा होता है कि मुझे इंजुरी हो रही है, तो इंजुरी हो रही तो मुझे लगता है कि मैं कभी गलत कर लिया या कुछ एक्सर्शन हो गया, बेसिकली उस वजह से इंजुरी है, ना कि ये सिंड्रोम की वजह से।
हम्म।
तो ये पता कैसे चलेगा कि जैसे बाल झड़ रहे हैं तो कभी-कभी बाल बहुत जनों के ऐसे भी झड़ते हैं नॉर्मल में।
या या वो है कि अगर आपकी इंजरीज फ्रिक्वेंटली हो रही है और इंजरीज का जो रिकवरी टाइम है वो ज़्यादा हो रहा है, आपको ये पता चल जाएगा कि हम मैं प्रीवियसली मेरे इंजरीज में कितने दिन में रिकवर होता था और अभी मुझे कितना रिकवरी में टाइम लग रहा है और मुझे फ्रिक्वेंटली इंजरीज क्यों क्यों हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक डेक्सा स्कैन करके एक टेस्ट होती है, वो भी आप अपने हाँ या या डेक्सा करके, डेक्सा स्कैन करके एक चेकअप होता है, उसमें आपका बोन मिनरल मास कितना है वो आप चेक कर सकते हैं वहाँ पे।
हम्म तो वही मैं आने वाला था कि एक चेकअप कैसे होता है डेक्स डेक्सा ओके। हम्म। ओके।
उसके अकॉर्डिंग आप अपना डाइट चार्ट भी बना सकते हैं, डाइट प्लान भी कर सकते हैं।
ओके तो उस उस बेसिस पे अपने को पता चल जाएगा कि अपने को ये we are going through this syndrome और नॉट.
या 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 बट डेक्सा स्कैन भी आपको वो तब पता चलेगा कि आपको रियलाइजेशन फर्स्ट होना चाहिए कि या मैं कुछ तो गलत कर रहा हूँ, मेरी ट्रेनिंग एक तो गलत हो रही है या तो मेरा डाइट गलत हो रहा है, मैं इतना एनर्जी परफॉर्म मैं नहीं कर पा रहा हूँ, मैं जल्दी से फटीग फील कर रहा हूँ।
हम्म। फील करना
या that could be the sign and symptoms of this REDS.
right. Okay thank you so much ये इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए। आई होप कि बहुत लोगों को इससे फ़ायदा होगा। जिन जिन को इससे फ़ायदा हो रहा है अपने मित्रजनों से, अपने फैमिली मेम्बर्स से ज़रूर व्हाट्सअप ग्रुप पे अलग अलग जगह पे ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि उनको भी ये जो जा सकते हैं या जा रहे हैं उनको कहीं ना कहीं इससे फ़ायदा होगा। मैं आप तक ऐसी ही वीडियो पहुंचाते रहूँगा। थैंक यू सो मच जुड़ने के लिए। और आपको कोई भी क्यूरीज रही आप कमेंट बॉक्स में डालिए अपना specific diet chart, gym training chart. हम स्पोर्ट्स स्पेसिफिक तो बना ही रहे, जनरल में भी बना रहे हैं, तो आपको उससे भी अगर जुड़ना है तो आप ईमेल आईडी पे कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए इतना ही। Till the next time, love you all.